Hi guys, welcome back to my channel Rubina kitchen. आशा करती हूँ आप सभी अच्छे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं बनाऊंगी आलू का सब्जी, वो भी बनाऊंगी आलू दम की सब्जी। तो देखो कितना अच्छा देख रहा है, खाने में भी बहुत लाजवाब है। आशा करती हूँ सभी को पसंद आएगा। तो चलो शुरू कर देते हैं। पहले मैं आलू बॉईल कर ली थी और एक फॉर्क स्पून से मैं थोड़ा छिद्र कर लूँगी, जैसे मैं कर रही हूँ। देखो ऐसे करना है ताकि जो आलू है उसी के अंदर नमक मसाला वगैरह जाए और खाने में भी टेस्ट आए। आप लोग चाहो तो छुरी से भी कर सकते हो। तो मैं पैन बैठा दी हूँ गैस के ऊपर। तो अभी मैं थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ। तेल को थोड़ा गर्म होते देते। अभी मैं 2 पीस ओनियन 4 पीस करके काट ली हूँ और 1 पीस टमाटर बड़ा साइज़ का पीस पीस करके काट ली हूँ। अभी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मखनी ग्रेवी मैं बना रही हूँ, आप लोग भी ऐसे बना लेना जैसे मैं बना रही हूँ। एकदम से इजी प्रोसेस में बना रही हूँ, आप लोग एक बार देख के ऐसे बनाइएगा। ज़्यादा भी फ्राई नहीं करना है, मीडियमली फ्राई करना है। तो देखो फ्राई हो गया। अभी मैं मिक्सी में ग्राइंड कर लूँगी। तो अभी मैं कढ़ाई में तेल डाली हूँ और थोड़ा सा नमक और 1 चम्मच हल्दी पाउडर। अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेल में। थोड़ा गर्म होने के लिए भी देते हैं। तो देखो गर्म हो गया। तो मैं एक एक करके आलू छोड़ दूंगी। फ्राई कर लेंगे आलू को पहले। सब लोग तो आलू का सब्जी बनाते हैं, तो एक बार ऐसे आलू का सब्जी बनाकर आप लोग घर पे खाइएगा, खाने में बहुत ही लाजवाब है। तो ऐसे करके मैं फ्राई कर लूँगी। तो एक एक करके मैं पलट रही हूँ, देखो, ताकि ये साइड हो गया, दूसरे साइड भी होने के लिए दे रही हूँ। अच्छे से फ्राई कर लेंगे, कम से कम 10 मिनट तक फ्राई कर लेंगे। तो देखो फ्राई भी हो गया। तो मैं अभी खाली कर लूँगी।
आलू का सब्जी हर तरह का बनता है, लेकिन एक बार मैं ऐसे बना रही हूँ, आप लोग एक बार ऐसे बनाकर देखिएगा, बहुत ही लाजवाब है। और भी मैं स्टाइल का लेकर आऊँगी। इसका नाम है आलू दम, दम आलू का सब्जी। तो अभी मिक्सर में ग्राइंड कर लूँगी। मखनी ग्रेवी के लिए रेडी हो गया। अभी मैं कढ़ाई बिठाई हूँ गैस के ऊपर। अभी इसमें मैं 100 ग्राम के आसपास तेल ऐड कर रही हूँ। मैं 2 पीस ओनियन ली थी, स्लाइस करके काट ली हूँ, तभी दे दी हूँ मैं ओनियन को। अच्छे से पका लेते। अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और लाइक करें। तो देखो ब्राउन कलर हो गया है। अभी मैं इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर दी हूँ, 2 चम्मच। अच्छे से पका लेंगे। जितना अच्छे से मसाला को पकाएंगे उतना ही खाने में टेस्ट आएगा। और अभी मैं मखनी ग्रेवी इसके अंदर डाल रही हूँ। अच्छे से पका लेंगे। कम से कम 10 मिनट तक ऐसे पकाते ही रहना है। प्लीज़ आप लोग अपने अपने घर पे एक बार ऐसे बनाकर देखिएगा। आलू का सब्जी एक बार खाओगे तो बार बार खाने का मन करेगा। एक बार ऐसे बनाकर देखिएगा अपने घर पे। तो मैं 1 चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ, आप लोग अपने स्वाद के हिसाब से ऐड कर सकते हो। और 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच चिली पाउडर। अभी अच्छे से पकाते ही रहना है। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए बिना स्किप किए, ताकि मैं जो मसाला वगैरह डाल रही हूँ आप लोग को पता नहीं चलेगा स्किप करोगे तो। अभी मैं इसमें गरम मसाला ऐड कर दी हूँ।
आप लोग चाहो तो इसमें धनिया पत्ता भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मेरे पास फ़िलहाल है नहीं है, क्योंकि गांव में धनिया पत्ता भी नहीं मिलता है गर्मी के सीज़न में, शहर में मिलता है, तो इसलिए मैं नहीं डाल पाई। मैं अभी आलू को डाल दी हूँ मसाला के अंदर। अभी अच्छे से पका लेंगे। अगर नीचे जल जाए तो आप लोग थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि मैं पहले आलू बॉईल कर ली थी, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके भी पानी नहीं डाली, मैं मखनी ग्रेवी दी हूँ। आप लोग देख ही रहे हो। ये आलू का सब्जी आप लोग रोटी से भी खा सकते हो, पूरी से भी खा सकते हो, चावल से भी खा सकते हो। खाने में वाकई बहुत ही लाजवाब है। आप सभी को पसंद आएगा आशा करती हूँ। प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइएगा Recipe कैसा है। कम से कम मैं 10 से 15 मिनट तक पका लूँगी, क्योंकि मैं आलू बॉईल कर ली थी इसीलिए ज़्यादा नहीं पकाऊंगी। तो 10 से 15 मिनट अच्छे से पका लेंगे। तो देखो हो गया है और स्मेल भी बहुत अच्छा आ रहा है, खाने में भी बहुत लाजवाब है। आप लोग ऐसे करके बनाओगे घर पे तो घर में छोटे बड़े सब लोग बहुत अच्छे से खा पाएंगे। तभी मैं बर्तन में खाली कर रही हूँ। तो देखो कितना अच्छा दिख रहा है। और ऊपर से मैं थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर दी हूँ। देखो देखने में भी बहुत सुंदर दिख रहा है और इसका कलर भी बहुत अच्छा है। तो मेरी तरफ से आप लोग के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।